नमस्कार, आप देख रहे हैं HD News और मैं आपके साथ तन्हा। Rakshabandhan का त्यौहार आ गया है। भाई और बहन के इस रिश्ते को मजबूत करने वाले इस त्यौहार की उत्सुकता हर किसी में है। इस उत्साह के बीच एक असमंजस की स्थिति भी है कि आखिर बहनों को अपनी भाइयों की कलाई में राखी बांधने का सही समय क्या है। कोई कह रहा है तीस की शाम को सही मुहूर्त है, तो कोई कह रहा है इकतीस की सुबह को सही मुहूर्त है। तो हम जानेंगे पंडित जी से कि आखिर ये सही मुहूर्त है कब।
दो हज़ार तेईस श्रावण पूर्णिमा जो रक्षाबंधन होता है, इसके लिए सभी बहन असमंजस में है कि तीस तारीख के राखी बांधे या इकतीस तारीख के बांधे, कोई समझ में नहीं आता है। श्रावण पूर्णिमा दिन दस बज के तेरह मिनट दिन बुधवार, दिनांक तीस आठ दो हज़ार तेईस से शुरू मुहूर्त पूर्णिमा का, लेकिन उस दिन भद्रा नक्षत्र रहने के कारण रात्रि आठ अंठावन तक भद्रा नक्षत्र रहता है। आठ बज के उनसठ मिनट रात्रि से रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त बनता है, जो दूसरे दिन दिनांक आठ दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार तेईस गुरुवार प्रातः सात पैंतालीस तक पूर्णिमा रहता है। पूर्णिमा रहते ही रक्षाबंधन यानी राखी का मुहूर्त रहता है, लेकिन उदया तिथि के कारण गुरुवार से सारा दिन संध्या छः बज के सोलह मिनट तक रक्षाबंधन यानी बहन अपने भाई के कलाई में संध्या छः बज के सोलह मिनट तक भाई के कलाई में राखी बांध सकते हैं। यही इस साल दो हज़ार तेईस का रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त है। अगर कोई बहन अपने भाई को तीस तारीख को अगर बांधना चाहते हैं तो रात्रि आठ बज के अंठावन मिनट तक भद्रा रहता है। आठ उनसठ भद्रा के अंत में बहन अपने भाई के कलाई में राखी बांध सकते हैं तीस तारीख को।
और इकतीस।
इकतीस तारीख को प्रातः सात बज के पैंतालीस मिनट दिन गुरुवार जो शुभ मुहूर्त रक्षाबंधन का रहता है यानी पूर्णिमा रहता है श्रावण का, लेकिन हिंदू धर्म में पुण्यतिथि <clears throat> उदया तिथि के कारण गुरुवार संध्या छः बज के सोलह मिनट तक रक्षाबंधन यानी राखी अपने भाई को बांध सकते हैं इकतीस तारीख को।
कुछ विधि विधान भी होता है राखी बांधने का, कैसे कर सकते हैं?
हाँ, राखी बांधने के पहले भाई को ललाट में चंदन टीका अक्षत अक्षत लगाकर उनके दाहिने कलाई में बहन पूरब दिशा होकर रक्षाबंधन का रस्म करेंगे।
तो आपने सुना पंडित जी को कि किस मुहूर्त में और किस विधि विधान से बहनों को अपनी भाइयों की कलाई में राखी बांधनी चाहिए। फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए the HD News. धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।